केम छो તમે બધા दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम mi की ओर से हाल ही में लॉन्च हुआ redmi smart band और इससे पहले आया mi band 4, इन दोनों बैंड्स की कंपैरिजन करने वाले हैं। तो दोनों बैंड्स में कौन-कौन सी सिमिलैरिटीज है और दोनों के बीच में क्या है डिफरेंस, ये जानने के लिए चालो शुरू करिए Techam Tech. वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको एक बात बता देता हूं कि मैं redmi smart band को हमारी चैनल के किसी एक लकी सब्सक्राइबर को गिफ्ट कर दूंगा, यानी हमारी चैनल का यह पहला और पहले किसी ने ना किया हो वैसा GiveAway होने वाला है। लेकिन GiveAway की एक शर्त भी है और शर्त यह है कि इस वीडियो के जरिए से अगर चैनल के 1599 सब्सक्राइबर्स बढ़ते हैं तभी मैं बैंड का GiveAway रखूंगा। अगर आप भी इस GiveAway में पार्टिसिपेट करना चाहते हो तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, फिर उसका Screenshot लेकर वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरे Instagram Account की लिंक दी हुई है, उस लिंक पे चले जाइए और इंस्टा पे मुझे फॉलो करके आपका Screenshot कर लीजिए डीएम। और GiveAway की कंडीशन के अकॉर्डिंग इस वीडियो से 1599 सब्सक्राइबर्स आ जाए, इसलिए वीडियो को लाइक करके ज्यादा से ज्यादा शेयर करो और अपने सभी दोस्तों को Techam Tech फैमिली में इन्वाइट करो। चलिए अब दोनों बैंड्स की कंपैरिजन देख लेते हैं। सबसे पहले बात करें अगर प्राइस की, तो redmi smart band की प्राइस पंद्रह सौ निन्यानवे रुपीज है, जबकि mi band 4 बाईस सौ निन्यानवे रुपीज में मिल जाता है। अगर दोनों बैंड्स के लुक को देखा जाए तो redmi band को पूरा का पूरा रेक्टेंगल शेप में डिजाइन किया गया है, चाहे वो बैंड का फिटनेस ट्रैकर हो या बैंड के स्ट्रैप्स हो या फिर स्ट्रैप्स के एजेस हो, सभी को रेक्टेंगल शेप में ही बनाया गया है। ऐसा करके बैंड को नया और अलग लुक देने की कोशिश की गई है, जबकि mi band 4 को राउंड शेप में ही डिजाइन किया गया था। और अगर बात करें स्ट्रैप्स की क्वालिटी की, तो दोनों बैंड्स के स्ट्रैप्स में ज्यादा कुछ फर्क नहीं दिखाई देता और दोनों की बनावट में सेम मटेरियल का यूज किया गया है, लेकिन छूकर देखने पर mi band 4 का स्ट्रैप ज्यादा प्रीमियम क्वालिटी का लगता है। इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि redmi band के स्ट्रैप्स की क्वालिटी अच्छी नहीं आती है, जबकि वेट के मामले में redmi smart band सिर्फ 13 ग्राम का है, यानी Mi band के मुकाबले में इसका वजन ऑलमोस्ट आधा है। अगर कंपैरिजन की जाए दोनों बैंड्स की बैटरी कैपेसिटी की, तो दोनों बैंड्स 2 घंटे में फुल चार्ज हो जाते हैं, लेकिन Mi band की बैटरी लाइफ 20 दिन तक की है, जो कि redmi smart band के मुकाबले में 6 दिन ज्यादा है और ये एक बहुत बड़ा डिफरेंस है। इस मामले में redmi band का प्लस पॉइंट ये है कि यह बैंड यूएसबी चार्जिंग के साथ आता है। इसमें आप नीचे का स्ट्रैप निकाल के डायरेक्ट चार्जर या पावर बैंक में प्लग इन करके चार्ज कर सकते हो। इसमें आपको कोई एक्स्ट्रा चार्जर साथ में रखने की जरूरत नहीं पड़ेगी और ये एक अच्छी बात है। जबकि Mi band में आपको चार्जिंग करने के लिए एक एक्स्ट्रा केबल साथ में रखना पड़ता है। अगर कंपैरिजन की जाए दोनों बैंड्स की डिस्प्ले की, तो redmi smart band में यहाँ पे थोड़ा डाउनग्रेड देखने को मिल रहा है, क्योंकि Mi band में एमोलेड कलर डिस्प्ले दिया गया है, जबकि redmi smart band में एलसीडी कलर डिस्प्ले प्रोवाइड किया गया है।
जो दिखने में कुछ खास अट्रैक्टिव नहीं लगता है। आगे बात करें अगर दोनों के फीचर्स की, तो दोनों बैंड्स का user interface same to same जरूर है, लेकिन इस मामले में भी मी बैंड Redmi बैंड से आगे निकल जाता है। मी बैंड को ऑपरेट करने के लिए मी फिट नाम की ऐप, जबकि Redmi smart band Xiaomi Wear नाम की ऐप के थ्रू ऑपरेट किया जा सकता है। मी बैंड में वर्कआउट मोड में स्विमिंग मोड अवेलेबल है, जबकि Redmi बैंड में स्विमिंग मोड नहीं दिया गया है। मी बैंड को 4 डिजिट के पासवर्ड से प्रोटेक्ट करने का फीचर दिया गया है, जिसे ऑन करने से हाथ से बैंड उतारने पे बैंड लॉक हो जाता है। Redmi बैंड में ऐसा कोई फीचर अवेलेबल नहीं है। मी बैंड में अगर बैंड आपके फ़ोन से कनेक्टेड हो तो फ़ोन को अनलॉक करने के लिए कोई पासवर्ड या फिंगरप्रिंट की ज़रूरत नहीं पड़ती, सिर्फ स्वाइप करके अपने फ़ोन को अनलॉक कर सकते हो। ये सुविधा Redmi बैंड में अवेलेबल नहीं है। बाकी के सेम फीचर्स जैसे कि heart beat counting, 5 workout modes जैसे कि वॉकिंग, रनिंग, साइकिलिंग, ट्रेडमिल और free style, weather information, call and SMS notification alert, DND, alarm, music control, stop watch, timer, find display, silent और आइडल अलर्ट, ये सभी फीचर्स दोनों बैंड्स में अवेलेबल है। ओवरऑल देखा जाए तो redmi smart band उसके लुक, हल्के वेट और लो प्राइस के हिसाब से अच्छा साबित हो सकता है, लेकिन अच्छा डिस्प्ले रिजोल्यूशन, दमदार बैटरी लाइफ और एक्स्ट्रा फीचर्स के चलते मी band 4 मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से बेस्ट है। तो दोस्तों, आपको कौन सा बैंड पसंद आया नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा, और अगर आप भी चाहते हो कि Redmi बैंड का giveaway हो तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिएगा। मिलेंगे एक नए वीडियो में नई टिप्स और ट्रिक्स के साथ।